अध्याय पाँच देख रहे हैं, विधायिका, यानी कि दी legislature. विधायिका, द legislature, जहाँ कानून बनते हैं। सबसे पहले हम क्या देखने वाले हैं कि विधायिका क्या चीज है। विधायिका का क्या मतलब होता है? आपको आपके एमएलए का मतलब पता है, आपके स्टेट में या आपके क्षेत्र का जो एमएलए है उसको कहते हैं विधायक। वहीं से ये नाम आया, विधायक यहीं से आया है। तो विधायक हो, विधायिका क्या होता है? संसद, जो हमारी सबसे बड़ी कानून बनाने की जगह है, संसद, इसके क्या कार्य हैं, इसकी क्या शक्तियाँ हैं, कानून बनते कैसे हैं। अगर आप कोई एक कानून ले लीजिए, जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, ये बना कैसे होगा, संसद कार्यपालिका को कैसे नियंत्रित करती है, संसद और कार्यपालिका में अंतर होता है। अब हम देखेंगे कि संसद कैसे कार्यपालिका को नियंत्रित करती है, कैसे उस पर कंट्रोल करती है, और साथ में देखना चाहेंगे कि संसद अपने ऊपर कैसे नियंत्रण रखती है, यानी संसद भी तो अपने ऊपर नियंत्रण रखेगी। देखिए, कहीं भी कोई, कोई भी चीज को अगर आपने खुला छोड़ दिया तो पॉसिबिलिटी होती है कि कुछ आउट ऑफ द वे चले जाए चीजें। पहला सवाल उठता है कि हमें संसद क्यों चाहिए। संसद का मतलब यह है कि हमारा लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा को हम संसद, दोनों को मिला के हम संसद कहते हैं। तो विधायिका केवल कानून बनाने वाली संस्था नहीं है। विधायिका जो विधायिका है जहाँ पर कानून बनते हैं वो वहाँ केवल कानून नहीं बनते हैं। एक संसद में, चाहे आप जब भी मैं संसद की बात करूँ तो लोकसभा राज्यसभा दोनों सोचिएगा आप। जब भी संसद की बात होती है, लोकसभा राज्यसभा की बात होती है, तो ये एक प्रांगण है, एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर हमारे प्रतिनिधि, लोकसभा में हम सीधा चुनाव करते हैं, राज्यसभा में जिनको हमने चुनाव किया है विधायक, वो इनका चुनाव करते हैं। तो एक तरीके से हम ही ने इनको चूज किया है। तो इस सदन में दो सदन है, इसमें बहस होती है, इसमें कोई बात होती है तो लोग बाहर निकल जाते हैं, वॉकआउट कर जाते हैं, विरोध करते हैं, प्रदर्शन करते हैं, या सब मिल के काम कर लेते हैं, सब सरोकार होता है, एक दूसरे का सहयोग होता है। अब एक संसद का अगर मैं सिचुएशन बताऊँ तो जरूरी नहीं है कि एक ही पार्टी के लोग राजनीतिक दल के हो। ये बीजेपी है, इसके 303 सदस्य मान लीजिए, फिर कांग्रेस ले लीजिए 55 सदस्य हो गए या 50 से के ऊपर हो गए। यहां पर डीएमके है, टीएमसी है और, और भी शिवसेना है, ऐसे अलग-अलग अलग-अलग राजनीतिक दल के अलग-अलग विचारधारा के लोग इलेक्ट होके आते हैं और वो एक संसद को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं।
विधायिका जनप्रतिनिधियों का जनता के प्रति उत्तरदायित्व सुनिश्चित करती है। विधायिका का मतलब है या कानून बनेंगे, और कानून कौन बना रहा है? आपने एक एमपी को अपने क्षेत्र में इलेक्ट किया, ये एमपी पहुँच गए कहाँ पर? संसद में। अब ये संसद में आपके प्रतिनिधि हो गए। अब ये आपके जो प्रतिनिधि यानी कि आपके जनप्रतिनिधि एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ये यहाँ पर आपके प्रति उत्तरदायी हैं, आपकी बात करेंगे यहाँ पर। तो भारत में मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल यानी कि मंत्रियों का समूह, ये नीति निर्माण का पहल करता है। मंत्रिमंडल होता क्या, पहले मैं आपको बता देता हूँ कि 545 हमारे पास सीट है लोकसभा में, जिसमें 543 प्लस 2 मान लीजिए दो एंग्लो इंडियन की होती है, तो 543 सीट्स है। ये 543 के लिए पूरा देश जो है अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांटा जाता है। अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से लोग इलेक्ट होते हैं, जैसे आपने अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्ट किया होगा किसी एमपी को, ये जो एमपी है ये सारे सारे इलेक्ट हो जाते हैं। उसके बाद दो सौ चौरासी का एक जादुई आंकड़ा है जो क्रॉस कर लेता है जो राजनीतिक दल, वो सरकार बनाता है। यानी कि इनमें से जैसे मैं एक एग्जांपल लूं कि 2019 की बात कर लेता हूं, तो 303 सीट बीजेपी को मिली। अब 303 बीजेपी को मिली तो दो सौ चौरासी के ऊपर चले गया वो, तो बीजेपी ने सरकार बनाई। तो जो ये लोग हैं, जो 303 लोग हैं, ये जो एमपी हैं ये सरकार में है। लेकिन इस 303 लोगों में ये तीनों, ये 303 लोगों ने इलेक्ट कर लिया या फिर अपने आप अपने नेता चुन लिया नरेंद्र मोदी जी को। अब ये नरेंद्र मोदी जी जो है प्राइम मिनिस्टर बन गए। ये जैसे प्राइम मिनिस्टर बने तो ये जो प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद इन्होंने इन 303 लोगों में कुछ लोगों को छाटा, उन्होंने इन्होंने कई लोग कई लोगों को मंत्री बना दिया। तो ये जो मंत्री बन गए ये पूरे कहलाते हैं मंत्री, मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल हो गया। अब इसमें कुछ स्पेशल लोग हैं, जैसे मान लीजिए 60 का इन्होंने एक मंत्रिमंडल बना दिया। इसमें कुछ स्पेशल लोग हैं 20 जो कि जिनको मेन पोर्टफोलियो दिए, जैसे सिविल एविएशन मिनिस्ट्री दे दी, रेलवे मंत्रालय दे दिया। ये जो 20 हो गए ये आ गए, हो गए आपके मंत्री परिषद, यानी वो लोग जो बहुत इंपॉर्टेंट हो गए, इसी को हम कैबिनेट कहते हैं। तो अब ये लोग मिलके प्राइम मिनिस्टर के साथ, ये लोग जो 60 लोगों को मंत्री, चाहे उन्होंने मंत्री का कैबिनेट मिनिस्टर बनाया हो, मिनिस्टर ऑफ स्टेट बनाया हो या इंडिपेंडेंट प्रभार दिया हो, ये लोग मिलके बनाएँगे कानून। तो अब ये लाइन जो मैंने कही, भारत में भी मंत्रिमंडल नीति निर्माण की पहल करता है। कौन नीति निर्माण करता है? ये लोग शुरुआत ये करते हैं। शासन का कैसा एजेंडा तय होगा, क्योंकि ये मेजोरिटी में है, उसे लागू करते हैं। अब कई आलोचक ये कहते हैं कि संसद में थोड़ा सा नुकसान हो गया है, क्योंकि अगर शक्तिशाली मंत्रिमंडल है, अत्यंत शक्तिशाली मंत्रिमंडल को भी विधायिका में बहुमत की आवश्यकता होती है।
एक सशक्त नेता को भी संसद का सामना करना पड़ता है और संसद को अपने जवाबों से संतुष्ट करना पड़ता है। कहने का मतलब यह है कि जितना भी पावरफुल, अब देखिए 303 सीट लेके एक पार्टी ने पूरी मेजोरिटी हासिल कर ली, लेकिन फिर भी ये जो बाकी लोग हैं, आप ये कहेंगे कि पाँच सौ, फाइव फोर्टी थ्री में से अगर आप 303 घटा दीजिए, जो बाकी बचते हैं उनका क्या काम है? वही तो संसद है। ये 303 को मिला के जितना भी बनता है पाँच लोग, ये पूरी संसद है। केवल ये 303 संसद नहीं है, 303 तो सरकार है, पक्ष है, लेकिन इनके विरुद्ध जितने लोग हैं वो विपक्ष है, वो विपक्ष है। तो एक स्ट्रांग नेता भी है, अगर नरेंद्र मोदी साहब या जो भी प्राइम मिनिस्टर है, अगर वो कोई डिसीजन लेते हैं, या इनका मंत्रिमंडल जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, इनका मंत्रिमंडल है, ये मंत्रिमंडल है, अगर ये कोई डिसीजन लेता है या कोई निर्णय बनाने की कोशिश करता है तो इनको पार्लियामेंट को, देश की सबसे बड़ी पंचायत को संतुष्ट करना पड़ता है। तो सरकार, इसके पास सरकार यानी कार्यपालिका को चयन करने और उसको बर्खास्त करने की शक्ति है। यानी जो मंत्रिमंडल होता है, जो जिसके पास पावर होती है, वो जो कार्यपालिका होगी, कौन सी कार्यपालिका है? क्योंकि 303 सीट जीती उन्होंने, तो कार्यपालिका कौन सी हो गई? यही कार्यपालिका हो गई जो मंत्रिमंडल है, यानी कि जो इसको हम कहते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। तो प्राइम मिनिस्टर के साथ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनके यही तो कार्यपालिका हो गई। हमने देखा था दो तरीके की कार्यपालिका होती है, एक तो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं और दूसरे होते हैं स्थायी यानी परमानेंट एग्जीक्यूटिव। ये तो आईएएस गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं, लेकिन जो जो पॉलिटिकल एम्प्लॉय होते, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं वो ये होते हैं। अब आप खुद सोचिए कि संसद का कितना महत्व है। संसद का महत्व इतना है कि एक एग्जांपल लिया जाए, 28 फरवरी को क्या हुआ, केंद्रीय वित्त मंत्री जसवंत सिंह साहब थे, अब इनके पास पावर था, ये एक मंत्री थे, इन्होंने केंद्रीय बजट प्रस्ताव में 50 किलोग्राम यूरिया खाद की बोरी की कीमत 12 रुपए बढ़ाने के का एक प्रस्ताव रखा और दो अन्य खादों के दामों में भी कुछ वृद्धि कर दी, यानी कि जो खाद्यान्न के दाम है उसमें वृद्धि कर दी। तो इससे खाद के दामों में 5% वृद्धि हो गई, 5% वृद्धि हो गई। यूरिया खाद के वर्तमान मूल्य जो 4830 था प्रति टन, जो 4830 प्रति टन पर 80% सब्सिडी है। ठीक, 11 मार्च 2002 को क्या हुआ, देखिए सिलसिलेवार सिलसिलेवार तरीके से देखिए, 11 मार्च 2002 को क्या हुआ, विपक्ष, अब ये सरकार ने फैसला किया कि हम 5% वृद्धि करेंगे। मान लीजिए ये 303 लोगों ने में से जो सरकार बनी उन्होंने कहा कि हमने ये डिसीजन लिया, लेकिन जैसे ही जैसे ही विपक्ष ने जबरदस्त विरोध किया, यानी कि बाकी जो लोग हैं, जो विपक्ष में लोग हैं, पूरे सांसद संसद में जितने लोग बैठे हुए हैं उसमें कुछ सत्ता पक्ष है कोई विपक्ष पक्ष है, तो विपक्ष ने बहुत ज्यादा इस बात पे विरोध किया और उन्होंने ये प्रस्ताव वापस ले लिया। इसका मतलब है कि कितनी स्ट्रांग संसद है हमारी। इसके अलावा और भी एग्जाम्पल है यहाँ पे। तो कई बार ऐसा होता है कि एक संसद में दोनों पक्ष, एक पक्ष होता है जो कानून बनाता है, कानून पेश करता है, लेकिन दूसरा पक्ष उस पे एक तरीके से कंट्रोल करता है, संतुलन करता है। तो एक सवाल बनता है कि फिर लोकसभा ही क्यों ना हो, राज्यसभा क्यों है?
हमारा देश जो है वो फेडरल सिस्टम में है और प्रोविंशियल सिस्टम में है। इसका मतलब है कि पूरा एक देश हो गया ये, और उस देश में अलग अलग राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है। तो एक सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई, जिसे फेडरल गवर्नमेंट भी कहते हैं, पूरे देश की गवर्नमेंट हो गई, और एक गवर्नमेंट होती है जो स्टेट की, ये स्टेट गवर्नमेंट हो गई, ये स्टेट गवर्नमेंट हो गई। तो स्टेट गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव भी तो पहुँचने चाहिए, स्टेट का कौन ख्याल रखेगा? एक एमपी ने तो अपने क्षेत्र का ख्याल रख लिया, और ये एमपी किसी और पार्टी का हो सकता है, इसी स्टेट में ये एमपी किसी और पार्टी का हो सकता है, तो हो सकता है पार्टी के बारे में ये सोचे। इस पूरे स्टेट के बारे में क्या होगा? तो इस पूरे स्टेट की जो सरकार होगी, यानी कि जो विधायक होंगे, वो कुछ लोगों को इलेक्ट करके भेजेंगे राज्यसभा में। तो राज्यसभा का पूरा मतलब होता है राज्य से रिलेटेड। यहाँ पर राज्य के रिप्रेजेंटेटिव आते हैं, इनको विधायक चुनते हैं, राज्य के विधायक चुनते हैं, और ये लोकसभा मतलब जिनको आप एमपी चुनते हैं। तो संसद के दो सदनों की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि हमारी राष्ट्रीय विधायिका का नाम संसद है, लोकसभा राज्यसभा। राज्यों की विधान विधायिकाओं को विधानमंडल कहते हैं। एक स्टेट का जो यहां जो विधायिका है इसको हम कहते हैं विधानमंडल, विधानमंडल कहते हैं। तो भारतीय संसद के दो सदन है, एक लोकसभा एक राज्यसभा। जब किसी विधायक विधायिका में दो सदन होते हैं तो उसे हम द्विसदनात्मक विधायिका कहते हैं। एक जैसे हमारे पास दो सदन है तो उसको हम बाई बाई सदनात्मक कहेंगे, दो सदन है इसमें। भारतीय संसद के एक सदन को राज्यसभा कहते हैं, दूसरे को हम लोकसभा कहते हैं। जो राज्यसभा है वो उसको अपर हाउस कहते हैं, लोकसभा जो है लोअर हाउस कहते हैं। संविधान के में राज्यों को एक सदनात्मक या द्विसदनात्मक विधायिका स्थापित करने का विकल्प दिया है। इसका मतलब यह है कि मैं आपको यहां पर दिखाऊंगा ये कितने हैं यहां पे। ऐसा है कि एक स्टेट है तो हमारा संविधान जो है, संविधान ने यह कहा है कि आप एक सदन भी रख सकते हैं, आप दो सदन भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर है। राज्य एक सदन भी रख सकते हैं, दो सदन भी रख सकते हैं। अब केवल छह राज्यों में द्विसदनक विधायिका है, छह राज्यों में दो सदन है इसमें। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा आपको चर्चा करना चाहूंगा कि आंध्र प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, ये थोड़ी पुरानी बात हो गई। अब देखिए थोड़ा चेंज हो गया है। जो दो हाउस है, जिस जिस भी स्टेट में एक, जिस भी स्टेट में दो हाउसेज हैं उनके नाम समझ लीजिए। एक तो इसको हम कहते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली, एक को हम कहते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल, एक को कहते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली, एक को कहते हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो सात स्टेट है जिनमें दो टीयर के legislature है, जिसमें दो, जैसे हमारे यहाँ सेंटर में लोकसभा राज्यसभा है ना, वैसे स्टेट में लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल है, विधानसभा विधान परिषद। ये कहां का है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। ध्यान रखें ये जो आपका तेलंगाना है ये कहां से बन के आया है?
पहले तेलंगाना नहीं था, है ना, इसलिए तेलंगाना अब हो गया है और जम्मू एंड कश्मीर। लेकिन अब बात आ गई है कि जम्मू कश्मीर अब स्टेट नहीं रहा, ये हो गया है यूनियन टेरिटरी, ये हो गया यूनियन टेरिटरी। तो हम कहेंगे छह ही, लेकिन इस, इसमें थोड़ा बदल देंगे, जम्मू कश्मीर को हटा देंगे और आंध्र प्रदेश के साथ हम क्या जोड़ देंगे, तेलंगाना जोड़ देंगे। तो थोड़ा चेंज समझ गए आप, ये तेलंगाना हो गया अब। तो ये थोड़ा सा इसमें फेरबदल है, इसमें थोड़ा सा आज की सिचुएशन में चेंज हो गया है। तो संविधान ने बोल रखा है कि भाई आप स्टेट में एक भी सदन रख सकते हैं, दो भी सदन रख सकते हैं। अब इतना बड़ा जो देश है हमारा, इसमें जो द्विसदमा, द्विसदनात्मक दो सदन वाली जो विधायिका है वो क्या काम करती है इसको देखिए, ताकि सारे वर्ग, देश के सभी क्षेत्र, देश के सभी जितने स्टेट्स हैं वो अपना प्रतिनिधित्व दे सके। इसमें एक और लाभ है। पहली चीज तो ये हो गई कि स्टेट भी रिप्रेजेंट कर रहा है अपने आप को, स्टेट, स्टेट की जो सरकार है, स्टेट की जो एमएलए, वो भी मेंबर यहाँ राज्यसभा में पहुँच गए, जिनको हमने डायरेक्ट इलेक्ट किया वो लोकसभा में पहुँच गए, इससे रिप्रेजेंटेशन भी हो गया पूरा। दूसरा पुनर्विचार, ये देखिए एक लोकसभा एक राज्यसभा या विधान, विधानसभा और विधान परिषद, ये स्टेट के बारे में हो गया, ये सेंटर के बारे में हो गया। तो लोकसभा में कोई चीज बात हुई, अब जो भी डिस्कशन हुआ ये जाएगा राज्यसभा में, तो राज्यसभा में इसमें दोबारा तरीके से पुनर्विचार होगा। इसी तरीके से विधानसभा में कोई कानून आया, पास हो गया, ये गया विधान परिषद में, यहां पर दोबारा दोबारा इस पर डिस्कशन होगा। यानी अगर कोई कमियाँ हैं, कोई गलतियाँ हैं, कोई ऐसी बात है, तो वो उस पर दोबारा विचार किया जाएगा, दोबारा इसमें चेंजेस किए जाएँगे, अमेंडमेंट किए जाएँगे। तो ये फायदा होता है दो सदन होने का, यानी कि एक ही चीज को दो बार देखा जाता है, दो तरीके से देखा जाता है, दो नजरिए से देखा जाता है। एक आपके पूरे सेंटर की तरफ से, देश की तरफ से देखा जाता है, एक स्टेट की तरफ से देखा जाता है। तो ये है इसमें अंतर। तो होता यह है कि एक सदन से जब पास हो जाता है तो दूसरे सदन में जाता है, दोनों सदन की सहमति होनी चाहिए। कई ऐसे विधेयक मैं आपको बताऊँगा जिसमें दोनों सदन की सहमति की जरूरत नहीं है, लेकिन दो बार विचार होता है। यानी अगर बाई चांस बहुत जल्दी में एक सदन ने कोई डिसीजन ले लिया तो दो, दोबारा पुनर्विचार होता है, दो बार एक, दो बार नजरों से होके गुजरता है कोई भी बिल, कोई भी कानून जिसमें जो देश के लिए बन रहा है। तो शुरुआत करता हूँ मैं राज्यसभा से। राज्यसभा आप समझ गए, राज्यसभा का मतलब है राज्यसभा, राज्य से रिलेटेड है, ये हमारे स्टेट से रिलेटेड है। तो राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। राज्यसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? राज्यों का, स्टेट का। अब राज्यसभा में जो लोग आते हैं, यहां आप देख पा रहे हैं वेंकैया नायडू साहब है, ये इसके हमारे वाइस प्रेसिडेंट भी है और ये इसके सभापति भी हैं, राज्यसभा के सभापति भी हैं अभी। तो राज्यसभा में जो लोग आते हैं उनको हम, मैं और आप इलेक्ट नहीं करते। हमने जिन एमएलएज को इलेक्ट किया है, हमने जो विधायकों को इलेक्ट किया है अपने स्टेट में, वो इनको इलेक्ट करते हैं। किस किस तरीके से इलेक्ट करते हैं? इसके लिए निर्वाचन की अप्रत्यक्ष विधि होती है, यानी राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य एमएलए जो होते हैं, विधायक होते हैं, वो राज्यसभा के सदस्य को चुनते हैं। और इसमें एक चीज देखिए कि मान लीजिए ये यूपी है और ये सिक्किम है। यूपी की जनसंख्या 20 करोड़ से ऊपर है और यहां की संख्या लाख में है, बस एक करोड़ भी नहीं है। तो जो द्वितीय सदन है उसमें ज्यादा जनसंख्या वाले क्षेत्रों को ज्यादा और कम जनसंख्या वाले क्षेत्रों को कम प्रतिनिधित्व दिया दिया गया है। यानी अगर यूपी की जनसंख्या ज्यादा है तो यहां यहां से राज्यसभा में ज्यादा मेंबर जाएंगे। अगर मैं आपको बताऊं तो 31 मेंबर जाते हैं। और सिक्किम की बात करूं तो यहां से केवल एक मेंबर जाता है राज्यसभा में। एक आपको टैली दिखा देता हूं ताकि आपको पता चल जाए कितने मेंबर किस तरीके से जाते हैं। ध्यान रहे कि सबसे बड़ा जो जनसंख्या के हिसाब से है वो उत्तर प्रदेश है, 31 सीट्स है इसकी राज्यसभा की। फिर महाराष्ट्र है 19 सीट्स है, तमिलनाडु 18, बिहार 16, इस तरीके से बनता रहता है। आखिरी में देखेंगे आप तो यहाँ एक एक सीट अरुणाचल प्रदेश से लेकर त्रिपुरा, तो ये सारे छोटे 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 आपके स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज है। तो यहां पर एक आदमी जाता है, एक मेंबर जाता है कहां? राज्यसभा में। तो जनसंख्या के हिसाब से होता है। अब अमेरिका की बात करते हैं, क्या यूएसए में भी ऐसा होता है? नहीं, यूएसए में ऐसा नहीं होता। तो यूएसए में एक स्टेट दूसरा स्टेट, चाहे ये बड़ा हो और ये छोटा हो, दोनों से एक ही आदमी जाएगा। दोनों से जो अमेरिका का जो द्वितीय सदन है, अमेरिका के पास द्वितीय सदन है, जैसे हमारे यहाँ है वैसे वहां भी सदन है, उसको हम सीनेट कहते हैं। अमेरिका में जैसे हमारा राज्यसभा है ना, वहां पर उस राज्यसभा को सीनेट कहते हैं। तो वहां पर समान प्रतिनिधित्व नहीं है। हर एक स्टेट से जो जो स्टेट बने हैं, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का मतलब ही है स्टेट्स ऑफ अमेरिका, बहुत सारे स्टेट्स हैं और मिलके एक यूएसए बना हुआ है। तो जिसमें ज्यादा जनसंख्या होगी वहां से भी एक आदमी जाएगा और जिसमें छोटा होगा वहां से भी एक जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, जितना बड़ा राज्य है, जितनी ज्यादा जनसंख्या वहां से उतने ज्यादा लोग जाएंगे। तो अमेरिका में, अमेरिका की जो समान प्रतिनिधित्व प्रणाली है, समान प्रतिनिधित्व प्रणाली क्या है कि हर एक स्टेट से एक आदमी जाएगा। तो इसमें दिक्कत ये हो जाती है कि हमारे देश में जनसंख्या अलग अलग है, तो उत्तर प्रदेश से भी एक एक आदमी जा रहा होता और सिक्किम से भी एक आदमी जा रहा होता, यानी इतने बड़े उत्तर प्रदेश को रिप्रेजेंट करने के लिए केवल एक आदमी, और सिक्किम थोड़ा छोटा है उसको भी रिप्रेजेंट करने के लिए एक आदमी, तो यहां पर गलत हो जाता। इसलिए उत्तर प्रदेश से इकतीस जाते हैं और सिक्किम से एक सीट की, एक सीट दी गई है।
तो राज्यसभा के सदस्यों का जो जो चुनाव होता है, ये कहते हैं निर्वाचन होता है, चुनाव तो नहीं होता उनका उनका निर्वाचन होता है, छह साल के लिए होता है। राज्यसभा के लिए कितने साल का होता है? छह साल के लिए होता है। तो एक चीज और है कि राज्यसभा में एक आदमी गया, वो दोबारा भी इलेक्ट हो सकता है, दोबारा भी उसका निर्वाचन हो सकता है। लेकिन अगर लोकसभा की बात करें तो वहां पर जो मेंबर चुन के आया, हो सकता है वो अगली बार हार जाए अपनी सीट से, जीत भी सकता है हार भी सकता है, ये उसके ऊपर है कि उसने कैसा परफॉर्मेंस दिया। लेकिन राज्यसभा में एक आदमी को, एक एमपी को दोबारा आप निर्वाचित किया जा सकता है एक स्टेट से। अब इसमें एक थोड़ा सा समझिए पेज क्या है। पेज ये है कि राज्यसभा कभी भी खाली नहीं होती। लोकसभा पांच साल में खाली हो जाएगी, फिर दूसरी लोकसभा बनेगी, भंग हो जाएगी, पांच साल ही कार्यकाल काल है। लेकिन राज्यसभा जो है वो इस तरीके से नहीं है। राज्यसभा में ऐसा फॉर्मेशन है कि एक तिहाई, अगर मैं इसको कहूं वन टू थ्री, तो इसका जो वन थर्ड पार्ट है, एक तिहाई हर साल रिटायर हो जाता है। एक तिहाई मेंबर हर साल रिटायर हो जाते हैं। तो हर साल एक तिहाई मेंबर जो है उनके लिए चुनाव होता है, एक तिहाई चुनाव होता है। जैसे मैं आप बताऊं, अगर 2020 की बात करूं तो इतने मेंबर, महाराष्ट्र की सात सीट खाली होगी, उड़ीसा के लिए चार सीट खाली होगी, तो इतने मेंबर जो है रिटायर होने वाले हैं, इतने मेंबर रिटायर होने वाले हैं। तो एक तिहाई मेंबर रिटायर हो जाते हैं। तो हर साल हर साल एक तिहाई मेंबर इस राज्यसभा में नए पहुंचते हैं, एक तिहाई मेंबर यहां नए पहुंचते हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इन चुनाव को करवाती है। तो इस तरह से एक अच्छी बात यह है कि राज्यसभा पूरी तरीके से एक बार में भंग नहीं होती। जैसे लोकसभा भंग हो जाती है, राज्यसभा हमेशा चलती रहती है। कम से कम आपके जो दो तिहाई मेंबर है इसमें हमेशा रहते हैं। तो इससे फायदा क्या है कि मान लीजिए लोकसभा भंग हो गई, लोकसभा नहीं है अभी, तो कैसे काम चलेगा, देश तो चलना चाहिए ना। तो उसके लिए राज्यसभा में क्योंकि मेंबर है, रहते हैं, मेंबर इसमें पूरे कभी ये पूरी कभी भी भंग नहीं हुई है आज तक, कभी भी भंग नहीं होती, केवल एक तिहाई मेंबर रिटायर हो जाते हैं और नए नए मेंबर आ जाते हैं। तो राज्यसभा की की बैठक बुलाई जा सकती है, अगर कोई जरूरी काम है, जरूरी चीजें हैं तो उसको निपटाया जा सकता है। इसके अलावा जैसे 245 सीटें हैं राज्यसभा में, कितनी है राज्यसभा में, इसमें 12 सदस्य जो है, 12 12 सदस्य, 12 सदस्य ये राष्ट्रपति मनोनीत करता है, मानो राष्ट्रपति साहब इसको मनोनीत करते हैं। लेकिन ये सारे के सारे मेंबर जो है जाते काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर के थ्रू ही है। यही जो प्राइम मिनिस्टर है और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वही बताते हैं कि ये बारह मेंबर कौन से होने चाहिए। तो ये बारह मेंबर हो सकता है इनको पूरे पूरे के पूरे बारह को इन्होंने कर दिया हो या बारह को ना किया हो। इसमें क्या होता है, जैसे सचिन तेंदुलकर को किया था, आपके इनको किया था, जो रेखा को किया था, रेखा फिल्म स्टार है। ऐसी अभी फिलहाल अगर लेटेस्ट देखें तो जो chief justice of India retire हुए थे अभी हाल में, जिनका नाम है रंजन गोगोई साहब, उनको मनोनीत किया। तो ऐसे बहुत कहीं किसी जगह पे बहुत अच्छा अगर काम किया हो तो उसमें बारह मेंबर निर्वाचित किए जा सकते हैं राज्यसभा में।
जो विधानसभा है, उसके लिए हम और आप, यानी कि जनता, सीधे वोट देती है लोकसभा के और जो विधानसभा है, उनके मेंबर्स को हम डायरेक्टली चुनते हैं। पूरा देश पूरा देश अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांटा जाता है। इसी तरीके से हर एक स्टेट अलग अलग विधायक क्षेत्र, विधायिका क्षेत्र में बांटा जाता है। और अमूमन ये जो डिवीज़न है वो बराबर जनसंख्या के हिसाब से होता है। और ये जो चुनाव है इसमें सार्वभौमिक वयस्क अधिकार हमारे देश में जो भी 18 से ऊपर उम्र जिसकी है, किसी भी कास्ट, किसी भी क्रेड, किसी भी जेंडर का हो, वो वोट दे सकता है और सबके वोटों का मूल्य एक होता है, बराबर मूल्य होता है। तो लोकसभा में इस समय 543 निर्वाचन क्षेत्र है, कुल सीटें 545 है। ये 543 प्लस टू जो है, इसमें दो एंग्लो इंडियन होते हैं जिसको राष्ट्रपति नॉमिनेट कर सकता है। एंग्लो इंडियन का मतलब होता है कि माता या पिता में से एक अंग्रेज़ हो, यानी ब्रिटिश हो, एक इंडियन हो। तो 543 सीट्स है और ये जो प्रक्रिया है ये 1971 से चली आ रही है। तो लोकसभा के जो सदस्य हैं इनको पाँच साल के लिए चुना जाता है, पाँच साल का टर्म होता है। लेकिन यदि कोई दल या दलों का संगठन या कहें गठबंधन, कोएलिशन सरकार नहीं बनाए, ना बना सकने की पोजीशन में हो, या ये कहें कि प्रधानमंत्री कह दें प्रेसिडेंट को कि भाई आप लोकसभा को भंग कर दें, सलाह दें, तो लोकसभा को पाँच साल से पहले भंग किया जा सकता है, इसको डिसॉल्व किया जा सकता है लोकसभा को। संसद के काम क्या है, संसद करती क्या है? अब संसद में हम जब भी बात करेंगे तो आपको लोकसभा और राज्यसभा दोनों को मिला के सोचना है। तो हमारे संसद के क्या-क्या काम है, बहुत अलग-अलग भागों में हमको हम इसको डिवाइड करते हैं। पहला जो काम है वो है विधायी कामकाज। विधायी मतलब विधायी, विधि से मतलब होता है कानून, विधायी यहीं से आता है। तो विधि संबंधित या जो कानून संबंधी काम क्या है, तो पूरे देश के लिए या किसी एक किसी देश के भाग के लिए कानून बनाना। आपने देखा होगा कि जितने भी बड़े-बड़े मंत्री हैं राजनीतिक पार्टियों के, वो सारे के सारे मोस्टली वकील हैं, बड़े-बड़े वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, हाई कोर्ट के वकील हैं। वो इसलिए क्योंकि मेन काम जो है कानून बनाना ही तो है, मेन काम। तो इसके अलावा केवल कानून बनाना ही नहीं, बल्कि कानूनों को कभी-कभी संसद एक तरीके से स्वीकृति देने का काम करती है। सर्वोच्च संस्था तो है ये। जैसे अगर आप कोई विधेयक के बारे में देखें तो सबसे पहले अगर कानून बनेगा तो पहले एक बिल तैयार, उसको कहते हैं बिल।
विधेयक। विधेयक की तैयारी होगी, शुरुआत यहाँ से होती है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, एक मंत्री साहब होंगे उस डिपार्टमेंट के, वो नौकरशाहों को यानी कि ब्यूरोक्रेट्स को बोलेंगे कि आप ये बिल का मसौदा तैयार कीजिए। अब ये जो ब्यूरोक्रेट है, कैबिनेट सेक्रेटरी लेवल के, आईएएस लेवल के, ये लोग इस बिल को तैयार करते हैं मंत्री के निर्देशन में। अब उसको कब प्रस्तुत करना है, विधेयक का उद्देश्य क्या है, उसकी, उसका एम क्या है, इसको कब प्रस्तुत करना है, ये कौन तय करता है, ये मंत्रिमंडल तय करता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर तय करते हैं कि इसको कब पेश करना है। कोई भी ऐसा महत्वपूर्ण विधेयक, ऐसा कोई बिल जो बहुत जरूरी हो, वो बगैर बगैर मंत्रिमंडल के जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उनकी स्वीकृति के बिना संसद में पेश अमूमन नहीं किया जाता है। संसद के जो और सदस्य हैं, अब जरूरी तो नहीं है हमेशा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स या सत्ता पक्ष के ही लोग करें, तो कई ऐसे बिल हैं जो निजी सदस्य यानी कि प्राइवेट लोग जो होते हैं, जो मिनिस्टर नहीं है, वो भी ये बिल प्रस्तुत कर सकते हैं। ये इनको कहा जाएगा, जाएगा निजी सदस्य। लेकिन अगर सरकार का समर्थन नहीं है तो फिर पास होना बड़ा मुश्किल है इसका, ऐसे विधेयकों का। तो पहला काम तो ये हो गया। दूसरे काम पे आते हैं, जो एग्जीक्यूटिव है, कार्यपालिका है, उस पर नियंत्रण करना और उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एग्जीक्यूटिव क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये सुनिश्चित करना। तो संसद का सबसे जरूरी काम यह हो जाता है कि जो एक्चुअल एग्जीक्यूटिव है उसका अधिकार क्षेत्र जो है उसके अंदर उसे रखना, उसे बाहर नहीं जाने देना, क्योंकि जनता ने सरकार को चुना है। सरकार जो है उसको कौन चुनते हैं? मैं और आप चुनते हैं, मैं और आप चुनते हैं। तो ये जो है इनके प्रति एग्जीक्यूटिव की, एग्जीक्यूटिव जो फिर जो कार्यपालिका है उनकी जिम्मेदारी कि भाई आप जो काम करें उसमें जनता का ध्यान रखें। तीसरा जो आता है वो वित्तीय कार्य। अब होता यह है, वित्तीय कार्य बहुत सारे, अब इसमें मैं आपको बताऊँगा कि मनी बिल्स होते हैं, लेकिन पहली चीज ये है कि सरकार को पैसा कहाँ से मिलता है, सरकार चलती कैसे है? सरकार चलती है हमारे कर से, हम लोग जो टैक्स देते हैं। इसके अलावा बहुत सारे टैक्स होते हैं, ये हमारा ही दिया वाला टैक्स नहीं होता है, बहुत सारे कुछ डायरेक्ट टैक्स होते हैं, कुछ इनडायरेक्ट टैक्स होते हैं। तो जो टैक्स होता है वही जो खजाने में आता है सरकार के, उसी का उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए बजट, संसद में बजट पेश किया जाता है कि हमारी आमदनी इतनी होने वाली है, हम खर्च इतना करने वाले हैं, हम मिलिट्री में इतना खर्च करेंगे, हम हेल्थ में इतना खर्च करेंगे, हम एजुकेशन में इतना खर्च करेंगे, ये सारी चीजें सामने रखी जाती है। तो प्रत्येक सरकार जो है कर वसूली के द्वारा अपने संसाधनों को बढ़ाती है।
लोकतंत्र में संसद जो कराधान है, कर और धन, संसद में जो कराधान है वो सरकार द्वारा धन के प्रयोग पर नियंत्रण रखती है, यानी कि जो पार्लियामेंट है और ये सरकार है, पार्लियामेंट और सरकार, पूरी पार्लियामेंट हो गई, ये सरकार हो गई, तो पार्लियामेंट पूरा ध्यान रखती है कि सरकार धन का कैसे खर्च कर रही है, क्या ये सही तरीके से खर्च कर रही है या नहीं कर रही है। मान लीजिए सरकार ये है और सरकार ने एक नया कर ला दिया कि भाई पांच परसेंट टैक्स जो है वो पेट्रोल पे बढ़ा देते हैं, तो ये जो टैक्स है ना जो बढ़ा रहे हैं, इसकी इन्हें स्वीकृति पूरे संसद से लेनी पड़ेगी, ऐसा नहीं कि सरकार अपने आप फैसला कर ले। तो जो हिसाब किताब है, जो विवरण है, खर्च कितना किया जाएगा, धन का हिसाब क्या है और कहां कहां इसका खर्च होना है, कैसे कैसे आएगा, कैसे कैसे जाएगा, ये सब बजट के हिसाब से संसद में सरकार प्रस्तुत करती है। तीसरा काम यह हो गया। तीसरा काम यह हो गया, चौथा काम हो गया। चौथा काम है रिप्रेजेंटेटिव, प्रतिनिधित्व। संसद देश के जो अलग अलग भाग है, क्षेत्रीय भाग है, सामाजिक वर्ग है, आर्थिक वर्ग है, धार्मिक समूह है, उनके अलग अलग विचारों का प्रतिनिधित्व करती है। यहाँ बहुत सारे लोग हैं, सब अपने अपने इलाकों का, अपने अपने समूहों का प्रतिनिधित्व करते हैं। पांचवी, पांचवा काम क्या है? ये बहस का मंच है। ये जो लोग बैठते हैं यहाँ पर, आपने देखा होगा यहाँ स्पीकर बैठते हैं, यहाँ पर बहुत सारी राउंड चेयर्स लगी होती है, राउंड क्वेश्चंस होते हैं, उस पर जो लोग बैठते हैं ना, वो आपस में विचार विमर्श करते हैं। कोई भी बिल आया या कोई भी बात करनी हो, या ऐसे कोई कोई देश में कुछ ऐसी चीज हो गई, तो यहाँ पर विपक्ष और विपक्ष जो है आपस में बहस करते हैं। क्योंकि जब तक आप किसी चीज पे बहस नहीं करेंगे, मुद्दा जो है वो ना समझ में आएगा, ना उसकी गंभीरता, ना उसकी अच्छाई, ना उसकी बुराई, ना उसमें कमी समझ में आएगी। तो ये सारी चीजें जो है, मुद्दे पर जो विश्लेषण होता है वो होता है विचार विमर्श द्वारा, वो होता है डिबेट द्वारा, वो होता है पक्ष विपक्ष द्वारा। उसके बाद है संवैधानिक कार्य। संवैधानिक कार्य में क्या होगा कि संसद के पास जो संविधान है, संविधान कहां तक हम आगे थे, पांचवा, छठवां, यह है छठवां, संविधान में संशोधन कर सकती है संसद, यानी संसद के दोनों सदनों की संवैधानिक शक्तियां समान है, मतलब संविधान से रिलेटेड जो भी शक्तियां हैं वो राज्यसभा और लोकसभा दोनों के पास बराबर है, दोनों में, लेकिन एक विशेष मत से ये जो संशोधन है वो पारित होना जरूरी है दोनों पक्षों में, मतलब कम से कम दो तिहाई, दो तिहाई यहाँ के, यहाँ के मेंबर्स उसको एग्री करेंगे तभी जाके कुछ संविधान संशोधन हो सकता है। इसके बाद सातवां जो काम है वो है निर्वाचन संबंधी कार्य। तो संसद जो है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति इनका चुनाव करती है।
आठवां काम है न्यायिक कार्य। अब जो राष्ट्रपति है, जो उपराष्ट्रपति है, जो उच्च न्यायालय के जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो गए या न्यायाधीश हो गए, उच्च न्यायालय के हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश हो गए, इनको हटाया जाना, उसका भी काम, उस पर विचार विमर्श करना संसद का काम, ये न्याय न्यायिक काम के अंतर्गत आता है। कानून मतलब यहाँ पर वो जस्ट वहाँ जुडिशरी बन जाते हैं, इनको हटाना नहीं हटाना, यहाँ पर जुडिशरी बन जाती है आपकी जो संसद है। राज्यसभा की शक्तियों पे जाने से पहले मैं आपको एक डिफरेंस दिखाता हूं, बहुत जरूरी चीज है ये। लोकसभा की क्या शक्तियाँ क्या है, राज्यसभा की शक्तियाँ क्या है। लोकसभा में जो मेंबर है कितने मैंने आपको बताया था, 545 मेंबर हो सकते हैं, 543 प्लस 2, दो एंग्लो इंडियन है, 543 कुल मिला के है। इनमें प्रॉपर रिजर्वेशन है एस सी एस टी कैंडिडेट का, क्योंकि हमारे पास रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी है। राज्यसभा की जो कुल है टू फोर, टू फोर्टी फाइव कुल मिला के संख्या है। 12 इसमें मनोनीत किए जा सकते हैं, किसके द्वारा? राष्ट्रपति द्वारा। शक्तियाँ क्या है? संघ सूची और समवर्ती सूची, इसके विषयों पर कानून बनाना, यानी जो सेंटर के पास एक सूची है और जो कॉमन सूची है सेंटर और स्टेट के पास, इसके विषयों पर कानून बनाना लोकसभा की शक्तियाँ हैं। धन विधेयक यानी कि मनी बिल और जो बाकी विधेयक है उनको प्रस्तुत करना और पारित करना, ये लोकसभा के पास है। राज्यसभा की शक्तियों में क्या है? सामान्य विधेयक, ध्यान रखें धन विधेयक में विधेयक जो होते हैं मनी बिल्स में संशोधन प्रस्तावित कर सकती है, लेकिन और कुछ नहीं कर सकती। समान विधेयक जो भी नॉर्मल विधेयक है उस पर विचार करके उन्हें पारित किया जा सकता है, लेकिन धन विधेयक जो है वो ये यही यही लोकसभा पारित कर सकती है, राज्यसभा केवल उस पर आइडिया दे सकती है, केवल उस पर अपने संशोधन अमेंडमेंट बता सकती है। लोकसभा में जो कर प्रस्ताव है, जो टैक्स लगेंगे, बजट और जो वित्तीय वक्तव्य है वर्ष में, उसकी स्वीकृति देना लोकसभा का काम है। और संवैधानिक संशोधन के काम दोनों के पास है, लोकसभा भी और राज्यसभा भी। लोकसभा में प्रश्न पूछे जाते हैं, एक प्रश्नकाल होता है, प्रस्ताव लाए जाते हैं, अविश्वास प्रस्ताव लाए जा सक जाते हैं, नो कॉन्फिडेंस मोशन। इसके माध्यम से जो एक्चुअल एग्जीक्यूटिव है उस पर संसद का नियंत्रण होता है, लोकसभा का नियंत्रण होता है। संविधान में संशोधन किया जा सकता है लोकसभा द्वारा, इसमें राज्यसभा भी शामिल होती है। आपात की घोष, आपातकाल की जो घोषणा है, इमरजेंसी की घोषणा की स्वीकृति लोकसभा ही दे सकती है। यहाँ पर राज्यसभा में प्रश्न पूछकर और संकल्प और प्रस्ताव प्रस्तुत करके कार्यपालिका पे यहाँ पर भी नियंत्रण किया जाता है। और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है इसमें राज्यसभा भी भागीदारी करती है। जैसे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? दोनों संसद करती है। और सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटा भी सकती है लोकसभा।
राज्यसभा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति इनके चुनाव में हिस्सा लेती है और सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय को हटाने का इनके पास भी वो है, क्योंकि दोनों सदनों में जाता है। लेकिन उपराष्ट्रपति को अगर हटाना है, वाइस प्रेसिडेंट को हटाना है, तो उसका प्रस्ताव केवल और केवल राज्यसभा में ही लाया जा सकता है, लोकसभा में नहीं लाया जा सकता। लोकसभा में बहुत सारी समितियाँ होती हैं, आयोग होते हैं, तो समिति और आयोग जैसे और भी आयोग अगर कहीं गठन करने हैं, समितियाँ गठन करनी है, उनको कॉन्स्टिट्यूट करना है, तो वो लोकसभा में होता है और उनके प्रतिवेदनों पर भी विचार लोकसभा में किया जाता है। राज्यसभा में ये संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार देती है कि जो एक तीन हमारे पास लिस्ट है, एक सेंट्रल लिस्ट है, एक कॉमन लिस्ट है, एक स्टेट लिस्ट है। तो सेंटर और कॉमन में तो लोकसभा बना सकती है, राज्यसभा जो है वो स्टेट लिस्ट पे कानून बना सकती है। तो हम राज्यसभा की विशेष शक्तियों के बारे में बात कर रहे थे। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, जितने भी स्टेट्स हैं उसी के मेंबर, उसी के मेंबर स्टेट के जो एमएलए हैं वो इलेक्ट करते हैं किनको, राज्यसभा के मेंबर को। तो राज्यसभा का जो मेन काम होता है वो स्टेट को रिप्रेजेंट करना होता है। यानी मेन काम है कि आपका एक स्टेट है और उस स्टेट से मान लीजिए चार राज्यसभा सांसद आए हैं, तो इनका मेन काम है कि ये राज्य का जो उद्देश्य है, राज्यों के का जो हित है, उसकी शक्तियाँ हैं, उनको कॉन्जर्व करना, उनका आरक्षण करना, संरक्षण करना। यदि केंद्र सरकार राज्य के किसी भी विषय में, मान लीजिए राज्य का कोई विषय है, कोई ऐसी सूची में विषय जो है राज्य के ऊपर आता है जिसपे केवल राज्य के राज्य की विधानसभा ही कानून बना सकती है, केवल विधानसभा या विधायक कानून बना सकते हैं। अगर बाई चांस या एक ऐसी कोशिश करे केंद्र सरकार राज्य सूची के किसी भी विषय को राष्ट्रहित में संघीय सूची या समवर्ती सूची से हस्तांतरित करना चाहे, मतलब ऐसी हमारे पास लिस्ट जो होती है ना, इसमें राज्य सूची से वो चाहे वो केंद्र सूची में लाना चाहे या वो कॉमन लिस्ट में लाना चाहे, तो इसके लिए जो केंद्र सरकार है उसको राज्य, जो राज्य की स्वीकृति या कहें राज्यसभा की स्वीकृति आवश्यक होगी, अपने आप नहीं कर सकती। राज्य के रिप्रेजेंटेटिव की आवश्यकता होगी बेसिकली, तो राज्यसभा की आवश्यकता होगी। तो राज्यसभा हमने देखा है कि वैसे तो उनको स्टेट को रिप्रेजेंट करना चाहिए, जैसे ये चार मेंबर जो है, चार राज्यसभा के मेंबर आए, उनको इस पूरे स्टेट को रिप्रेजेंट करना चाहिए, लेकिन अमूमन ऐसा होता नहीं है। ये चार में से दो एक पार्टी के, ये दो एक पार्टी का हो गया, ये अलग पार्टी का हो गया, ये अलग पार्टी का हो गया, तो ये दोनों अपनी पार्टी के बारे में सोचते हैं, ये दोनों अपनी पार्टी के बारे में सोचते हैं। जरूरी ये देखा गया है। केवल लोकसभा में ही धन विधेयक, ध्यान रखिए, इसे कहते हैं मनी बिल, मनी बिल या धन विधेयक। तो ये धन विधेयक है, ये केवल लोकसभा में प्रेजेंट किया जा सकता है और वहीं संशोधित भी किया जा सकता है या अस्वीकृत या इसको खारिज किया जा सकता है, केवल और केवल कहां, लोकसभा में।
क्योंकि मंत्री परिषद केवल किसके लिए उत्तरदायी है? वो राज्यसभा के लिए उत्तरदायी नहीं है। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो केवल लोकसभा के लिए उत्तरदायी है, राज्यसभा के प्रति नहीं है। तो राज्यसभा का जो मेंबर्स है, जैसे मैंने आपको बार बार बताया कि राज्यसभा को के मेंबर को हम नहीं चुनते हैं, इनको चुनते हैं विधायक, उस स्टेट के विधायक। इसका मतलब यह है संविधान ने राज्यसभा को लोकसभा के बराबर बराबर शक्तियां नहीं दी है, क्योंकि अंतः किसी भी डेमोक्रेसी का मतलब यह है कि हम जिनको इलेक्ट करें, हम किसको करते हैं, हम लोकसभा के मेंबर को इलेक्ट करते हैं। तो इसीलिए लोकसभा को ज्यादा पावरफुल रखा गया है, राज्यसभा को कम रखा गया है, क्योंकि इनको हम डायरेक्ट इलेक्ट करते हैं, राज्यसभा को हमारे द्वारा इलेक्टेड मेंबर इलेक्ट करते हैं, हमारे द्वारा, द्वारा जो एमएलए या ये कहें कि जो विधायक सेलेक्ट हुए हैं, इलेक्ट हुए हैं, वो लोग इनको नॉमिनेट करते हैं या जो पीआर सिस्टम है उनसे इनको इलेक्ट करते हैं। सामान्य और संवैधानिक विधेयकों को पारित करने, राष्ट्रपति पर महाअभियोग लाने, उपराष्ट्रपति को हटाने, इसके संबंध में लोकसभा और राज्यसभा दोनों के पास समान शक्तियां हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति को हटाने का जो विधेयक है वो लोकसभा में नहीं डाल सकते आप, पहले राज्यसभा में डालना पड़ेगा। संसद कानून कैसे बनाती है? एक पूरी प्रक्रिया है। संसद बनाने, संसद में कानून बनने की एक प्रक्रिया है, इसको देखिए। सबसे पहले क्या होगा, एक बिल तैयार होगा। कौन तैयार करेगा? मंत्री के निर्देश पे जो उन, उनकी जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव है, यानी कि जो उनके साथ आईएएस वगैरह काम कर रहे हैं, उनके ऑफिस में जो काम कर रहे हैं, वो लोग तैयार करेंगे। अगर विधेयक धन विधेयक नहीं है, मतलब मनी बिल नहीं है, तो उसे किसी एक सदन में पेश किया जा सकता है, मतलब राज्यसभा में भी किया जा सकता है और राज्यसभा में भी किया जा सकता है, लोकसभा में भी किया जा सकता है, अगर ये धन विधेयक नहीं है। फिर ये विधेयक समिति के पास भेजा जाता है, जो एक कमिटीज है, मैं आपको बताऊंगा, कमिटीज भी आएंगी अभी। ये कमिटी के पास भेजा जाता है और उस या फिर सदन पे उस पर चर्चा हो जाती है। दोनों चीजें हो सकती है, या जो स्टैंडिंग कमेटी है या कोई ऐसी कमेटी है जो हमें उस चीज के लिए है वहां चला जाता है, या फिर संसद में चर्चा होती है। समिति अपनी रिपोर्ट देती है, समिति अपनी रिपोर्ट देती है सजेशन के साथ। यहां पर बीच में जनता की इच्छाएं भी ली जा सकती है कि भाई ये बिल पेश किया जाता है, जनता अपनी राय दे। उसके बाद सदन में, यानी जो लोकसभा राज्यसभा है, वहां पर इस रिपोर्ट को स्वीकार या अस्वीकार किया जाता है कि हाँ भाई ये सही है, और बहुत सारे लोग इसमें नो कर दे तो नहीं सही। अब सदन में जो विधेयक है इस पे बाकायदा चर्चा होती है, बड़ी जबरदस्त चर्चा होती है, पक्ष विपक्ष में लोग बात करते हैं इसमें। विधेयक या तो पारित हो जाता है या यह खत्म हो जाता है, रद्द हो जाता है। अब अगर यह पारित हो जाता है तो यह दूसरे सदन में भेजा जाता है। दूसरा सदन या तो इसकी मंजूरी दे देता है या उस पर सुझाव दे देता है। और अगर ऐसा नहीं होता है तो जरूरत पड़ने पर जो राज्यसभा है और लोकसभा, इसका कंबाइंड संयुक्त सेशन बुलाया जाता है।
उसके बाद राष्ट्रपति के पास ये विधेयक भेजा जाता है, जब दोनों सदनों से पास हो जाता है तो राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, या तो इसको बिल्कुल साइन कर देंगे या फिर ये दोबारा संसद में भेजेंगे कि इस पर पुनर्विचार कर दिया जाए। बहुत कम होता है ऐसा पुनर्विचार के लिए, राष्ट्रपति अमूमन इस पर साइन कर देते हैं। उसके बाद ये विधेयक कानून बन जाता है। तो विधेयक से कानून बनने की प्रक्रिया इतनी लंबी होती है। तो मंत्री के अतिरिक्त कोई अगर और सदस्य, जैसे मंत्री साहब हैं, किसी मिनिस्ट्री के, किसी मिनिस्ट्री के हेड है, अगर उसके अलावा कोई और, जैसे और कोई मेंबर प्रेजेंट करता है, तो इसको हम कहते हैं निजी सदस्यों का विधेयक, क्योंकि ये मंत्री नहीं है, ये निजी सदस्यों का विधेयक है। मंत्री के द्वारा जो प्रस्तुत विधेयक है, अगर मंत्री साहब कर रहे हैं इसको, तो उसको हम सरकारी विधेयक कहेंगे। तो दो विधेयक हो गए, एक सरकारी विधेयक जो मंत्री प्रेजेंट करते हैं, एक विधेयक ऐसा जिसको कोई भी आदमी, कोई भी जो वहां एमपी है वो प्रेजेंट कर सकता है, उसे निजी सदस्यों का विधेयक कहते हैं। तो विधेयकों के अलग अलग प्रकार होते हैं, डिफरेंट प्रकार होते हैं। ये सरकारी विधेयक हो सकता है या निजी सदस्यों के विधेयक, विधेयक हो सकते हैं। सरकारी विधेयक जो है मंत्री द्वारा पेश किया जाएगा। अब ये जो विधेयक है, या तो इसमें मनी इन्वॉल्व होगा तो वित्तीय विधेयक होगा, विधेयक हो गया मनी बिल, और गैर वित्तीय विधेयक जो हो गया जिसमें मनी इन्वॉल्व नहीं है या कोई और चीज है जिसके साथ कहीं मनी इन्वॉल्व है। उसके बाद ये सामान्य विधेयक और संविधान संशोधक विधेयक, सामान्य विधेयक की तरह पास हो जाएगा, या फिर ये एक नॉर्मल विधेयक होगा, या फिर संविधान में संशोधन वाला विधेयक हो सकता है। इतने प्रकार है किसी भी बिल के। कोई राजनीतिक दल अपने चुनावी फायदे को पूरा करने के लिए या फिर आगे का जो चुनाव आ रहा है उसमें जीतने के लिए वो ये भी कर सकता है कि वो सरकार पे दबाव डाले। यानी बहुत सारे हित समूह है, बहुत सारी मीडिया ऐसी है और नागरिक संगठन भी है, वो भी सरकार पे दबाव डालते हैं कि देखिए ये बिल लीजिए। बिल आता कहां से है? बिल जो है ऐसे आता है कि लोग दबाव डालते हैं, कोई हित समूह या मीडिया दबाव पे दबाव डालता है सरकार पे कि ये बिल आप रखिए सदन के पटल पे। बिल बनाने में अनेक बातों का ध्यान रखना पड़ता है। पहली चीज ये है कि जब इस बिल का कानून बन जाएगा तो इसको कानून को लागू करने के समय संसाधन कहां से आएंगे, रिसोर्सेस कहां से आएंगे, पहली चीज ये ध्यान में रखनी पड़ती है। और ये जो बिल हमने दिया है इसका समर्थन कितना होगा, इसका समर्थन कितना होगा और इसका विरोध कितना होगा। क्या विरोध में किसी की जान मान तो नहीं जाएगी? प्रस्तावित कानून के से सत्तारूढ़ दल की चुनाव संभावनाओं पर क्या असर पड़ेगा? जैसे बीजेपी ने अपने चुनाव मैनिफेस्टो में कहा था कि हम जो धारा 377 है उसको हटा देंगे, धारा 370 इसको हटा देंगे, उन्होंने हटा दिया। उन्होंने कहा हम सी ए ए एन आर सी लाएंगे, वो सी ए ए ले आए।
तो ये जो चीजें की उन्होंने अपने मैनिफेस्टो के हिसाब से की, तो क्योंकि इनको अगला चुनाव जीतना है, लोगों ने इसलिए चुनाव, इसलिए वोट दिया है, तो ये सब चीजें ध्यान में रखनी पड़ती है कोई भी बिल रखने से के समय। तो जो भी प्रस्तावित विधेयक है उसको गठबंधन के सभी, क्योंकि हो, हो सकता है कि गठबंधन की सरकार हो, अब गठबंधन की सरकार है तो जो भी बिल पेश किया गया है सारे गठबंधन के मेंबरों से पूछना पड़ेगा। जब तक उनका समर्थन प्राप्त नहीं है तब तक बहुत कम चांसेस है कि विधेयक पास हो। तो विधेयक जिस मंत्रालय से संबंधित होता है वही मंत्रालय उसका प्रारूप बनाता है, ड्राफ्ट, उसे हम कहते हैं ड्राफ्ट, प्रारूप। जैसे अगर मान लीजिए लड़कियों के विवाह की उम्र अगर 18 साल है, उसको बढ़ा के 21 साल करना है, तो इसका, इस बिल का ड्राफ्ट कौन बनाएगा? इसका प्रारूप, प्रारूप जो है विधि मंत्रालय, कानून मंत्रालय बनाएगा। और इसमें कौन हेल्प करेगा? जैसे महिला और बाल कल्याण, बाल कल्याण ये मंत्रालय इनकी मदद कर सकते हैं, भागीदारी हो सकते हैं। तो संसद के किसी भी सदन में लोकसभा या राज्यसभा, यहां में, यहां पर कोई भी सदस्य ये जो विधेयक हमने कहा इसको पेश कर सकता है, क्योंकि जिस विषय का विधेयक हो उस विषय से जुड़ा मंत्री अक्सर मंत्री ही पेश करता है। जैसे यहां विधि मंत्री, कानून मंत्रालय ऐसे पेश करेगा। अब विधेयक पर जब विचार विमर्श होगा तो उसके लिए संसदीय समितियां होती हैं, अलग-अलग समितियां होती हैं। तो इस समिति की सिफारिशों के बाद ही ये सदन में भेजा जाता है। मान लीजिए आपने बिल रखा, बिल बना दिया और इसको सदन में रख दिया। अब सदन में तो जबरदस्त लोग बैठे हुए हैं, एमपी लोग बैठे हुए हैं, दिमागदार भी हैं और लोगों के रिप्रेजेंटेटिव भी हैं, तो वहां तो ये गिर जाएगा औंधे मुंह अगर इस पे तैयारी नहीं की गई है। तो पहले इसको जो समिति पे बैठा जाएगा, समिति में भेजा जाएगा। अब ये जो समिति है इसमें जितने भी संसदीय दल है उन सबका प्रतिनिधित्व होता है, हर सदन का, हर एक दल का इसमें आदमी आदमी होता है मोस्टली। इसको इसी कारण से ये जो समितियां हैं जिसे हम कमेटी कहेंगे, इस कमेटी को हम कहते हैं लघु विधायिका, लघु विधायिका भी कहते हैं। अब ये कानून निर्माण का ये दूसरा चरण है। जो तीसरा चरण है उसमें क्या होता है कि विधेयक पर मतदान होता है। जो लोग हैं आपके विधेयक पर मतदान करते हैं। अगर कोई सामान्य विधेयक है, नॉर्मल विधेयक है, वो सदन द्वारा पारित कर दिया जाता है तो उसको दूसरे सदन में भेज दिया जाता है और दूसरे सदन में भी बिल्कुल इसी प्रक्रिया से इसको गुजरना पड़ता है। प्रस्तावित विधेयक जो है उस पर अगर मान लीजिए लोकसभा और राज्यसभा अगर बिल पेश किया और दोनों सदनों में मतभेद है तो इनका एक कंबाइंड कंबाइंड अधिवेशन बुला लिया जाएगा। लेकिन अक्सर ये देखा गया है क्योंकि लोकसभा में हमेशा जो मेजोरिटी है वही सरकार बनाती है, तो लोकसभा भारी पड़ती है लोकसभा राज्यसभा पे, अक्सर ये देखा गया है। लेकिन जहां मनी बिल की बात करते हैं, मनी बिल का जो मामला है इसमें राज्यसभा उसे या तो स्वीकार कर ले, एक्सेप्ट कर ले, या इसमें कह दे कि भाई ये संशोधन कर लीजिए, वो उसे अस्वीकार नहीं कर सकती। मनी बिल कभी भी राज्यसभा अस्वीकार नहीं कर सकती।
अगर राज्यसभा के पास मनी बिल गया और चौदह दिन तक ये इस पर फैसला नहीं लेती है राज्यसभा, तो मान लिया जाएगा कि ये बिल पारित हो गया है। इसका मतलब कि वो करे ना करे, चौदह दिन में वो एक्सेप्ट हो जाता है। विधेयक के बारे में राज्यसभा द्वारा जो प्रस्तावित संशोधन है वो लोकसभा मान भी सकती है, नहीं भी मान सकती है। तो ये बात हुई हमारे एक और संसद जो है एक बड़ी पंचायत है, इसमें एक मेजॉरिटी होती है जो सरकार बनाती है, बाकी लोग विपक्ष में होते हैं। तो ये पूरी संसद इस कार्यपालिका पे कैसे नियंत्रण रखती है? तो जिस भी दिल या दल या दलों का जो संगठन है, कोएलिशन जिसे कहते हैं, उसको लोकसभा में मेजॉरिटी मिल गई या बहुमत हासिल हो जाता है, तो उसी के जो सदस्य हैं वो मिलकर एक संसदीय लोकतंत्र में कार्य कार्यपालिका बनाते हैं। यानी कि ये जो मेजॉरिटी वाले लोग हैं, जो मेजॉरिटी की सरकार है, जो सरकार बनाती है, जो मेजॉरिटी में आई है, वही कार्यपालिका भी बनती है। तो ये हो सकता है कि अगर इनके पास पावर आ गया, क्योंकि सारा पावर आ जाता है, बड़ा जबरदस्त पावर होता है ये, इससे ये मनमाना ढंग का प्रयोग कर सकते हैं। जब भी ज्यादा पावर आ जाता है तो लोग कोशिश करते हैं, अमूमन देखा गया है कि वो इसका मिसयूज करें, इसका मिसयूज करें। तो संसद के पास ऐसी चीजें हैं जिससे वो इस कार्यपालिका का जो काम है या इनकी विधियाँ हैं या फिर इन पे नियंत्रण है वो कर सकती है। कार्यपालिका पे संसद का नियंत्रण होता है। अगर एक पार्लियामेंट में एक विपक्ष में एक बैठा हुआ आदमी है, उसने सरकार के मंत्री से सवाल पूछा और उसने कहते कहते कुछ कह दिया, कोई आरोप लगा दिया या कुछ कह दिया, तो ये साहब जो कह रहे हैं, अब ये तो गुस्सा हो जाएँगे, ये वकील हो, अगर वकील हो तो इन पे मानहानि का दावा ठोक देंगे, ये बेचारे कुछ कह ही नहीं पाएँगे। तो यहाँ पर क्या है कि अगर कोई भी कोई भी विधायिका में कुछ भी अगर ये इनको कहते हैं तो किसी भी सदस्य के विरुद्ध कोई भी कार्यवाही नहीं की जा सकती। इसे कैसे कहते हैं संसदीय विशेषाधिकार। संसद में अगर कोई कुछ बोलता है तो ये लोग वैसे वैसे ही हमारे रिप्रेजेंटेटिव है, एमपी हैं, और कुछ अच्छे ही होंगे, कुछ लीडर जैसे होंगे, जनता को रिप्रेजेंट करते होंगे तभी आए होंगे। तो अगर ये कुछ कहते भी हैं, कुछ शब्द भी निकल जाते हैं इनके ज़बान से, तो इनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। इसे संसदीय विशेषाधिकार कहते हैं। वरना ये तो छोटी छोटी बात पकड़ के सरकार इन पे इन पे केस कर देगी या इन पे कोई आरोप लगा देगी, तो इसे संसदीय विशेषाधिकार कहते हैं। दूसरी चीज, संसदीय नियंत्रण के अलग अलग साधन हैं। जैसे संसदीय लोकतंत्र में जो विधायिका है वो हर एक लेवल पे कि कार्यपालिका यानी कि जो सरकार, कार्यपालिका यानी सरकार, अब मान लीजिए आप, सरकार जो है वो जवाबदेह हो, वो किसके प्रति जवाबदेह हो? संसद के प्रति जवाबदेह हो। इसके लिए बहुत सारी चीज होती है, जैसे बहस और चर्चा होती है। संसद में वहाँ पर लोग बैठ के चर्चा करते हैं, विपक्ष और पक्ष होता है, कानून की स्वीकृति हो सकती है, संसद उसे अस्वीकृत भी कर सकती है। एक वित्तीय नियंत्रण होता है कि हर चीज, पैसा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पैसे का क्या यूज कर रही है कार्यपालिका, किस जगह जा रहा है, किस जगह से आ रहा है, इसकी, इसका पूरा नियंत्रण और संरक्षण संसद करती है। और अगर उसको लगता है कि सरकार कुछ गलत कर रही है, सरकार ऐसा कुछ कर रही है जो देश के हित में नहीं है, तो संसद जो है वो या इसके जो सदस्य है वो अविश्वास प्रस्ताव पारित कर सकते हैं, नो कॉन्फिडेंस मोशन। इससे पहले कि मैं आपको ये बहस और विवाद वगैरह का सिचुएशन बताऊँ, मैं आपको एक जगह ले जाना चाहता हूँ कि संसद में काम कैसे होता है। सुबह 11 बजे से शुरू होता है, ये क्वेश्चन आवर का समय होता है जिसे हम प्रश्नकाल कहते हैं। ये जीरो आवर है और उसके बाद लंच होता है, उसके बाद अलग-अलग चीजें चलती है, जैसे गवर्नमेंट बिजनेस, लेजिस्लेटिव बिजनेस, यहाँ तक चलता है, 6 बजे तक चलता है और राज्यसभा जो है वो 5 बजे खत्म हो जाती है। इस समय में लॉज बनते हैं, कानून बनते हैं और बजट पास होता है। तो अब ये आप समझ गए होंगे कि सुबह जो 11 से 12 और 12 से 1 का जो समय है, आदमी फ्रेश भी होता है उस समय, तो उस समय क्या होता है? तो बहस और वाद विवाद, मेन चीज ये है कि पूरे संसद में पक्ष और विपक्ष का विवाद होता है, विवाद तो नहीं कहेंगे, वाद विवाद होता है, बातचीत होती है। तो अगर कोई कानून, कोई बिल आया तो इस कानून के लिए, इस कानून, ये कानून बनेगा, बिल जो है फाइनल लॉ हो जाएगा। तो ये जो बिल है, कानून निर्माण की जो प्रक्रिया है, उसमें विधायिका के सदस्य जो है वो कार्यपालिका द्वारा, द्वारा बनाई गई जो नीतियाँ हैं या उसका किस तरीके से एग्जीक्यूट करेंगे, बिल आपने बना तो दिया, इसको, इसके लिए कहाँ से संसाधन जुटाएँगे, कैसे इसको एग्जीक्यूट करेंगे, इसके तरीकों पे संसद के लोग आपस में बहस करते हैं। खासतौर पे विपक्ष सवाल पूछता है, तो सवाल पूछता है तो इसमें आ गया प्रश्नकाल। प्रश्नकाल जो होता है संसद में का जो अधिवेशन होता है, जैसे मानसून अधिवेशन है, इस तरीके से हर एक संसद का सत्र, सत्र बुलाया जाता है। तो जब संसद का सत्र बुलाया जाता है तो हर दिन, हर दिन एक प्रश्नकाल होता है जिसे हम क्वेश्चन, क्वेश्चन आवर कहते हैं। इससे क्या होता है कि जो संसद सदस्य हैं वो इन मंत्रियों से बड़े सवाल पूछते हैं, बड़े तीखे सवाल पूछते हैं और इसका जवाब इनको देना पड़ता है, हर एक सवाल का जवाब इनको देना पड़ता है, ये मंत्री की जिम्मेदारी बन जाती है। फिर आता है जीरो आवर, जिसको हम शून्यकाल भी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, सदस्य कोई भी महत्वपूर्ण मुद्दे को उठाते हैं। जैसे मान लीजिए संसद शुरू होने से एक दिन पहले कहीं दंगा हो गया, तो उस दंगे की बात ये जरूर करेंगे कि सरकार ने क्या रोल किया, क्या सरकार का रोल तो नहीं था इसमें, सरकार ने क्या वजीफे या उन लोगों की मदद करने के लिए क्या किया है। तो ये जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं उसको उठाया जा सकता है और मंत्री साहब को इसका जवाब वो बाध्य तो नहीं है, लेकिन वो जो लोकहित है उसके मामले में आधे घंटे की चर्चा और स्थगन प्रस्ताव भी किया जा सकता है। क्योंकि ये जो होते हैं रिप्रेजेंट पीपल का मतलब ये है कि ये मुद्दे होते हैं जो लोगों के मुद्दे होते हैं जो यहाँ उठाए जाते हैं।
उसके बाद क्या होता है? उसके बाद अच्छा ये देखिए कि ज़्यादातर जो प्रश्नकाल है ना, या जो प्रश्न है, वो लोग ऐसे कि भाई पैसा आ, सरकार ने पैसे बढ़ा दिए या अनाज नहीं मिल रहा, या जो कमज़ोर वर्ग है उनके विरुद्ध अत्याचार हो रहा है, दंगे हो रहे हैं, कालाबाजारी हो रही है। जैसे मैंने आपसे कहा, अगर मान लीजिए एक दो दिन पहले कोई दंगा हुआ तो वो सवाल उठने के पूरे चांसेस है इसमें, और फिर ऐसे सवालों का जवाब देना ही पड़ता है मंत्री को। संसद में अगर आप देखेंगे कि लाइव जब टेलीविजन चलता है, हम देखते हैं कि जवाब देना पड़ता है। अब होता यह है कि एक मंत्री साहब है, एक ऐसा दंगा हो गया जिसमें सौ लोग मारे गए और इसमें जो 90 परसेंट थे वो मार्जिनलाइज क्लास के थे या माइनॉरिटी कम्युनिटी के थे, और जो सरकार है वो मेजॉरिटी की है। तो यहाँ पर एक साहब है जो इनको रिप्रेजेंट करते हैं या फिर कोई भी हो सकते हैं, वो इन पे जब सवाल जवाब करते हैं तो ये इनकी आवाज़ ऊंची हो सकती है। वो हो सकता है कि जो जो अध्यक्ष है यानी जो स्पीकर है उनके पास चले जाएं अपनी बात रखते रखते, और ये हो सकता है कि वॉकआउट कर जाएं। तो ये सारी घटनाएं हम देखते हैं और ये घटनाएं इसीलिए हो रही होती है कि ये चाहते हैं कि आप जवाब दीजिए कि ये दंगा आपकी सरकार रहते हो हो कैसे गया, और इतने सारे लोग जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के थे वो मर कैसे गए। ये इस तरीके से तीखे आवाज भी पूछी जाती है, तीखे सवाल पूछे जाते हैं। अब कानून की स्वीकृति भी हो सकती है, अस्वीकृति भी हो सकती है। तो संसद के पास ये अधिकार है, संसद ये करती है कि कानून बनेगा या नहीं बनेगा। तो कोई भी कोई भी विधेयक जब तक संसद इसकी स्वीकृति नहीं देती है कानून नहीं बन पाएगा, कानून नहीं बन पाएगा। या कानून तभी बनेगा जब संसद संसद इसकी स्वीकृति देती है। तो सरकार के पास लोकसभा में तो बहुमत होता है, हो सकता है कि राज्यसभा में ना हो। जैसे 2014 की जब सरकार आई थी भारतीय जनता पार्टी की, तो उनके पास केवल लोकसभा में बहुमत था, राज्यसभा में नहीं था। लेकिन जब 2019 में सरकार आई तो इस बीच इन्होंने कई स्टेट जीत लिए, तो लोकसभा में भी इनको, लोकसभा में तो इनका बहुमत था, राज्यसभा में भी इनको अच्छे खासी अच्छे खासे नंबर मिल गए। तो ये देखा गया कि पहले अगर मैं पहले का एग्जांपल लूं तो राज्यसभा में ना हो ये भी हो सकता है। तो संसद के दोनों सदन की स्वीकृति प्राप्त करने के लिए सरकार को थोड़ी रियायत देनी पड़ती है। मान लीजिए एक बिल बनाया उन्होंने, और वो बिल जो बनाया अपने मैनिफेस्टो के हिसाब से बनाया कि हमने ये ये वादे किए थे। अब ये बिल जो है अब लोकसभा में तो उन्होंने पास कर दिया, लेकिन राज्यसभा में गया, राज्यसभा में ये जो बिल है इसमें इनकी इनका बहुमत नहीं है, और बिल बिल जो है वो लोकसभा राज्यसभा दोनों से पास होना चाहिए। तो कई ऐसी चीज है जो राज्यसभा कह सकती है, तो इनको हटाना पड़ सकता है वो चीज। जैसे अगर एग्जाम्पल लें तो लोकपाल विधेयक हो गया, आतंकवाद निरोध विधेयक विधेयक हो गया 2000 का ये, तो वहां में राज्यसभा ने इसको अस्वीकृत कर दिया था। राज्यसभा अस्वीकृत कर सकती है, और राज्यसभा में अगर नहीं है बहुमत तो अच्छी ही बात है, क्योंकि इसमें स्टेट का रिप्रेजेंटेशन है। फिर सबसे बड़ी बात आती है वित्तीय नियंत्रण, पैसे की बात। जैसे मैंने बताया था आपको कि सरकार क्या करती है, बजट बजट पेश करती है, और ये जो बजट है प्रेसिडेंट के नाम पे वित्त मंत्री पेश करती हैं। अभी वित्त मंत्री करती हैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी निर्मला सीतारमण है।
या वित्त मंत्री पेश करता है और इसमें ये ये संवैधानिक ज़िम्मेदारी है किसकी? संसदीय स्वीकृति के लिए बजट को बनाना और उसको संसद के सामने पेश करना। तो इस कारण से जो विधायिका है उसको कार्यपालिका के खजाने पर नियंत्रण करने का अवसर मिलता है कि सरकार के पास कहाँ से पैसा आ रहा है, कितना आ रहा है, कहाँ से नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है और कितना खर्चा किया जा रहा है, गरीबों पे कितना कर्ज किया जा रहा है, कितना अलग अलग स्कीमों पे किया जा रहा है, कितना जो है वो डिफेंस मिनिस्ट्री पे किया जा रहा है। तो संसदीय नियंत्रण का एकमात्र उद्देश्य सरकारी धन के सदुपयोग को सुनिश्चित करना है कि पैसा जो है उसका दुरुपयोग ना करने लगे कार्यपालिका या सरकार। तो इस तरीके से ये नियंत्रण होता है, पैसे पे बजट पेश किया जाएगा, उसमें बाकायदा डिस्कशन होता है और फिर उसके बाद आगे बजट पास होता है। फिर एक चीज है अविश्वास प्रस्ताव। अविश्वास प्रस्ताव का मतलब यह है कि हम सरकार पर विश्वास ही नहीं कर रहे। विपक्ष कहेगा कि हम सरकार पर विश्वास ही नहीं कर रहे। तो सन 1989 की बात बताऊँ मैं, इसके बाद से अपने अपने प्रति सदन के अविश्वास के कारण अनेक सरकार ऐसे हैं जो जिन्हों जिनको त्याग पत्र देना पड़ा, क्योंकि सदन ने कहा कि हम पे हमें हमें सरकार पे या प्रधानमंत्री पे विश्वास नहीं है। तो ये भी हो सकता है कि भाई एक कोएलिशन बना हो, जैसे एक सरकार तो बनी लेकिन इसमें तीन पार्टियाँ शामिल हो गई, तो सरकार के प्रधानमंत्री यहाँ के बने, कुछ दिनों बाद ऐसा हुआ कि सरकार के लोगों ने ऐसा काम किया कि ये जो पार्टी है जिन्होंने इनको समर्थन दे रखा था वो पीछे हट गए, तो ये भी हो सकता है। संसद के जो दोनों सदस्य हैं उसमें अगर आप एक एक जिसे कहते हैं हार्मनी का अगर अभाव हो, एक तरीके से सोच का अभाव हो और विपक्ष के द्वारा अधिवेशनों का बहिष्कार है, यानी विपक्ष बाहर चला जाए कि हम इस अधिवेशन में आते नहीं, तो जिसमें जो वाद विवाद है उसके द्वारा कार्यपालिका को नियंत्रण करने की सदन की शक्ति प्रभावित होती है। कहने का मतलब है कि अगर एक सदन में सरकारी सरकार है, विपक्ष बाहर चला जाए, सरकार बाहर चला जाए, या लोकसभा और राज्यसभा में कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो लोकसभा से बार बार बिल जाएगा, राज्यसभा से हटा देगी, खारिज कर देगी। तो ऐसा होने से ना हमारा जो बेसिकली क्या कहें कार्यपालिका की जो शक्ति है या फिर कहें जो संसदीय व्यवस्था है वो थोड़ी प्रभावित होती है। अब संसद में समितियाँ होती हैं, पार्लियामेंट्री कमिटीज होती है। जैसे अगर आप आपको दिखाना चाहूं, जैसे एक छोटी सी बात कहता हूं, संसद भी तो एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पर एक लाइब्रेरी होगी, वहाँ पर कुछ और चीजें होंगी, कैंटीन होगी, तो उसके लिए कुछ कमेटी बन जाती है। लेकिन जब हम बड़ी लेवल पे बात करते हैं, फाइनेंशियल कमिटीज होती हैं, इसमें कुछ स्टैंडिंग कमेटी होती है। स्टैंडिंग कमेटी मतलब ये होता है कि ऐसी कमेटी जो फिक्स कर दी गई, जब संसद आई, मतलब संसद जब तैयार हो गई तो उसमें एक कमेटी बना दी गई कि ये स्टैंडिंग कमेटी है, इसके मेंबर ये ये है, वो हमेशा पाँच साल तक, चार साल तक, जब तक सरकार चलेगी तब तक वो रहेगी। ऐसे ही एडहॉक कमेटी, अगर कोई कोई ऐसी चीज आ गई जैसे सरकार ने जीएसटी लागू करना था तो उसके लिए एक एडहॉक कमेटी बना दी, जब तक जीएसटी के बारे में, जब जीएसटी का बिल आएगा उसको पारित करना है, उसके लिए कमेटी बना दी। तो ऐसी अलग अलग कमेटियाँ बनती हैं।
तो संसद केवल अपने अधिवेशन के दौरान ही नहीं बैठती है, क्योंकि संसद का सदस्य, संसद का अधिवेशन हमेशा तो नहीं चलता रहता। जैसे हम ऑफिस जाते हैं मंडे से लेकर फ्राइडे तक, या फिर स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, ऐसे तो नहीं होता, कभी-कभी ये चलती है। तो इसके लिए उसके पास बहुत कम समय होता है, समय बड़ा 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 कम है। तो अगर मान लीजिए कोई कानून बनाना है, तो उस अगर कोई बिल लाना है या कानून बनाना है तो ये कानून पूरे देश के लिए होता है, इसके लिए बहुत ज़्यादा अध्ययन करने की जरूरत होती है। इसके प्रोज और कॉन, क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, ये सारी चीज़ जान, जानना जरूरी है। तो इसके लिए और भी महत्वपूर्ण काम, काम होते हैं, जैसे वित्त, अलग अलग मंत्रालय है, उसमें कितना पैसा चाहिए, कितना पैसा निकालना है, अलग अलग विभागों में कितना खर्च किया गया है, खर्चों की जांच करनी है कि भाई सही तरीके से खर्च हो रहा है कि नहीं हो रहा है, अगर भ्रष्टाचार का कोई मामला आ जाता है उसकी पड़ताल करनी है। तो ये सब संसद का अधिवेशन तो कम समय के लिए चलता है, तो इन सब के लिए समितियां बनाई जाती है, कमिटीज बनाई जाती है। तो 1983 के बाद भारत में संसद की जो स्थायी समिति है उसकी प्रणाली विकसित हुई, जो स्टैंडिंग कमेटी है कि ये कमेटी हमेशा काम करेगी, चाहे संसद चल रही हो चाहे ना चल रही हो। अलग अलग विभागों से संबंधित ऐसी करीबन, जब ये आपकी किताब में लिखा है 20 समितियां हैं, लेकिन ये अलग हो सकती है, कभी कम हो सकती है, ज़्यादा हो सकती है। जो स्टैंडिंग कमेटी होती है जो हमेशा फिक्स रहती है, ये कमेटी हो गई, इसमें जो मेंबर है वो फिक्स्ड है और उनमें बजट, खर्चा और बाकी जो जहां पर पैसा और खर्चा वगैरह की बात आती है ना, उसके लिए स्टैंडिंग कमेटीज है, ये फिक्स्ड है। तो ये जो कमिटीज है, इसके अलावा आप देखिए एक संयुक्त संसदीय समितियां होती हैं जिसको हम ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी कहते हैं। संयुक्त संसदीय समिति का मतलब ये होता है कि एक ऐसी समिति जिसमें एक मेंबर होगा, मान लीजिए बीजेपी का, एक होगा कांग्रेस का, एक होगा टीएमसी का, तो सारे एक तरीके से रिप्रेजेंट करती है ये संसद को कम लोगों में। तो संसद के दोनों सदस्यों के सदस्य हो सकते हैं, ये भी है कि राज्यसभा के ये हो और लोकसभा के ये हो। तो इसे कहते हैं joint parliamentary committee. Joint parliamentary committee का मतलब होता है कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य हों इसमें। तो संयुक्त संसदीय समिति यानी कि जेपीसी, इसका गठन किसी भी विधेयक पर कॉमन चर्चा के लिए, या अगर देखा जाए कहीं पैसे का हेरफेर हो रहा है, वित्तीय अनियमितताएं हैं, उसकी जांच के लिए किया जा सकता है, जेपीसी गठित की जा सकती है। कुछ फिर से बता दूं, स्टैंडिंग कमेटी हमेशा फिक्स रहती है, एडहॉक कमेटी किसी पर्टिकुलर सिचुएशन पे बनाई जाती है, और जेपीसी जो होती है वो ज्वाइंट पार्लियामेंट कमेटी खासतौर पे पैसे वैसे की अनियमितता के लिए या भ्रष्टाचार के लिए, जिसमें कंबाइंड लोग होते हैं राज्यसभा और लोकसभा के। समितियां जो सुझाव देती हैं वो शायद ही कभी ऐसा हुआ हो कि सरकार या जो जो पावर में है वो उसे नामंजूर करे, वो उसे एक्सेप्ट करती है।
तो ये सब पार्लियामेंट्री कमिटीज हैं अलग अलग थोड़ा और डिटेल में बताने की कोशिश की गई है। तो संसद स्वयं को कैसे नियंत्रित करती है? अब संसद के, संसद, ये तो हो गया कि संसद के लोग आपके कार्यपालिका को वो करते हैं, नियंत्रित करते हैं, लेकिन संसद अपने आप को कैसे नियंत्रित करती है? तो सदन का जो अध्यक्ष है, वो विधायिका की कार्रवाई के मामले में सर्वोच्च अधिकारी होता है। एक संसद है, इसमें पक्ष है, एक विपक्ष है। अब दोनों ही पार्टियाँ आपस में डिस्कस कर रही हैं। तो एक आदमी तो होगा यहाँ पर फाइनल ऐसा आदमी जो डिसीज़न लेगा तो उसको हम कहते हैं स्पीकर इसकी बहुत ज़बरदस्त पावर होती है। आमतौर पे जो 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 भी मेजोरिटी में है, वो ही लोग इनको, इन्हीं में से एमपी एक होता है जो स्पीकर बन जाता है। लेकिन राज्यसभा में थोड़ा अलग होता है, बताऊँ मैं आपको। तो 1985 इसमें एक और चीज़ आई। चीज़ ये आई कि बावनवा संशोधन किया गया। बावनवा संशोधन किया गया तो इसमें एक था दल बदल निरोधक कानून। इसके बाद 91 इक्यानवा संविधान संशोधन भी किया गया इसी चीज़ से रिलेटेड। तो सदन का अध्यक्ष, जो एक सदन के अध्यक्ष है, स्पीकर जिसे मैं कह रहा हूँ, वो साहब ये दल बदल के जो भी विवाद है उसके अंतिम निर्णय कौन लेते हैं? जो आपके सभा के इस यहाँ के अध्यक्ष स्पीकर है। अब अगर मान लीजिए ये तय हो जाता है, दल बदल पहले बता देता हूँ मैं आपको, होता यह है कि मान लीजिए आपने लिया कांग्रेस से चुनाव लड़ा, अब पावर में आ गई बीजेपी, अब आपका भविष्य तो थोड़ा सा दिक्कत में आ गया, तो आप क्या करेंगे, बीजेपी में चले जाएँगे। आप कहेंगे कि मैं मैं बीजेपी आपको ले लेगी। तो भारतीय जनता पार्टी में आप जब चले गए कांग्रेस से, तो आपने दल बदल लिया, लेकिन आपको जब जनता ने इलेक्ट किया तो आपको तो कांग्रेस पार्टी का समझ के इलेक्ट किया था। इसे हम दल बदल कहते हैं कि कि अगर कहीं भी राजनीतिक फायदा दिख रहा है तो लोग इधर से उधर चले जाते हैं, या हो सकता है कि कोई पार्टी ने पैसे ऑफर कर दे बहुत जबरदस्त तो ये इधर आ जाएँगे ताकि पार्टी जो मेजोरिटी में आ जाए। तो अगर ये अगर ये क्लियर हो जाता है कि भाई वाकई में इस सदस्य ने दल बदल किया है तो उसकी सदन की सदस्यता समाप्त हो सक, हो सकती है। और अगर वो किसी राजनीतिक पद पे हो, जैसे कोई मंत्री हो, तो उसके लिए वो अयोग्य भी घोषित किया जा सकता है। यदि कोई सदस्य अपने दल के नेतृत्व के आदेश के बावजूद सदन में उपस्थित ना हो, मान लीजिए सदन की अधिवेशन चल रहा है, बहुत बड़े बहुत इंपॉर्टेंट बिल पे वो वोटिंग होनी है और जो सदस्य है वो आए ना, या वो क्या करे, वोटिंग क्रॉस वोटिंग कर दे, मतलब पार्टी वन पार्टी टू, ये पार्टी टू का है लेकिन पार्टी वन को वोटिंग वोटिंग कर दे, तो अगर ऐसा कर दे या स्वेच्छा से दल की सदस्यता से त्यागपत्र दे दे तो उसे भी हम दल बदल कहते हैं। तो इसे हम एंटी डिफेक्शन लॉ कहते हैं। बड़ा स्ट्रिक्ट रूल बनाए गए हैं, पहले ऐसा नहीं था लेकिन अब बड़े स्ट्रिक्ट रूल हो गए हैं। तो संसद में प्रतिनिधि होते हैं हमारे, इस कारण से संसद जनता की जो इच्छा है, क्योंकि हमारे प्रतिनिधि है, उसके हिसाब से चलती है, हमारी जो एस्पिरेशंस है, हमारी जो आकांक्षाएं हैं, उसके प्रति संवेदनशील होकर काम करती है, करना चाहिए। तो संसदीय लोकतंत्र में जो जनता की इच्छाएं, हमारी जो इच्छा है, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए वहाँ विधायिका है और ज़बरदस्त तरीके से उनको पावर दिए गए हैं, शक्तिशाली और उत्तरदायी संस्था है ये। और देश में जो चेंज हुआ है इतने सत्तर सालों में, आप देखेंगे कि काफ़ी बढ़िया चेंज हुआ है। पहले हम कैसे क्या थे, आज हम काफ़ी एक अच्छी इकोनॉमी के नाम पे उभर रहे हैं। अब यदि आप बहुत शॉर्ट में समझना चाहते हैं इसी चैप्टर को, तो मैं इसको अलग से डिस्कस करूंगा, ताकि अगर कभी एग्जाम हो या कहीं समय कम हो तो आप इसको डिस्कस कर सकते हैं, इसको समझ सकते हैं। तो ये मैं बात करूंगा अगली बार। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।